आज का वचन जगत के निर्बलों के लिए है, आज का वचन जगत के मूर्खों के लिए है, आज का वचन सब प्रकार के त्याग हुओं के लिए है, आज का वचन उन तुछ लोगों के लिए है, जो कुछ भी नहीं है, आज का वचन उन सभी लोगों के लिए है, जिनको समने आज का वचन उस दरिद्र के लिए है जिसको सब ने छोड़ दिया के लिए जिसको सब है दिक कार दिया तुछच जाना और बेजदी की और नाम धराई की गई क्योंकि लिका है वचन कहता है उसका वचन कहता है कि ना बुद्धिमार अपने बुद्धी पर घमन करें ना वीर अपनी वीरता पर न धनी अपने धन पर वरन जो घमन करना चाहता है वो इस बात पर घमन करें कि वो परमेश्र को जानता है और समझता है परमेश्र का वचन कहता है कि क्या ही धन्य है वे मनुष्य कि जिसको चुन कर परमेश्र अपने समी पाने देता है आज कब परमेश्र का वचन कहता है कि मैंने तुझे चुन लिया है मैंने तुझे तजा नहीं है मैंने तुझे छोड़ा नहीं है मैंने तुझे अपने पास बुलाया है मैंने नाम लेकर तुझे बुलाया है मैंने उमरते वे तेल से देरा भी शेक किया है मैंने तुझे जाती जाती पर भविशे द्वक्ता ठराया है मैंने तुझे शत्रू की सारी सामर्थ पर अधिकार दिया है मैंने सब कुछ तेरे पाउं तले कर दिया है मैंने स्वर्ग और अदलों की कुंजियां तुझे दी है और लिखा है कि जब मैंने तेरे लिए अपना एक लोता पुत्र नहीं रख शोड़ा तो मैं तुझे ये सब वस्तुएं क्यों नहीं दूँगा उसका वचन कहता है कि तुम आत्मा से शुरू करके शरीर की लालचों ओपर शरीर की अविलाशों पर शारीरिक बातों बर क्यों खतम करते हो सबसे बड़ा धन मनुष्य का प्राण है अगर मनुष्य सारे जगत को भी प्राप्त कर ले वरन अपने प्राणों की हानी उठाए तो उसे क्या लाब तुम दिन पर परिश्रम करके क्यों दुखबरी रोटी खाते हो क्यों तुम नाश्मन वस्तुओं के लिए परिश्रम करते हो आज हम सब कुछ करते हैं लेकिन खुदा के लिए कभी अपने आपको जीरो और समर्पित नहीं करते आज हम आपने आपको बहुत बुद्धिमान समझते हैं लिखा है वो बुद्धिमान उनको उनकी बुद्धी में फसा देता है समझदारक उनकी समझदारी में फसा देता है पेड फलों से लदा हुआ होता है वही जुखता है क्या आज हमारे अंदर अपने आपको जीरो करने माला, शूरने करने माला और परमेश्र के आगे समर्पित करने माला surrender करने वाला फल है क्या कहीं आज हम अपने आपको ज़्यादा बुद्धिमान, ज़्यादा ज़्यादा समझदार ज़्यादा पैसे वाला, ज़्यादा धंदोलत वाला ज़्यादा ज़्यादा ज़्यानी और हर काम को अपने तरीकी से करने वाला, कहीं हम अपने आप पर वरोसा तो नहीं करते हैं, कहीं हम अपने धन पर वरोसा तो नहीं करते हैं, कहीं हम अपने धन पर वरोसा तो नहीं करते हैं, कहीं हम अपने रातना पर पर वचनों पर शेर किये जाने पर, और कहीं हम अपने शरीर प्राण और आत्मा पर घमंड तो नहीं करते हैं कहीं हम अपने किसी बात पर घमंड तो नहीं करते हैं कहीं हम ये तो नहीं सोचते हैं कि मेरे भीगर किसी की गाड़ी नहीं चलती है कहीं आज हम ये तो नहीं सोचते हैं कि इस घर की जड़ मैं हूँ कहीं आज हम ये तो नहीं सोचते हैं कि मेरे भीगर वो सामने वाला बेकार है, मेरे भीगर ये घर खराब है, मेरे भीगर कुछ भी नहीं है इनके जीवन में, कहीं अपने आप वाज आप ये तो नहीं सोचते हैं, जो ये सोचता है, उसको अपने अंदर से हमें निकालना है, क इतिहास कारकों को याद करो जिनके दुआरा खुदा ने इतिहास रचा जिनों ने अपने आपको परमेशुर के आगे समर्पित किया शुन ने किया जीरो किया अपने आपको परमेशुर के आगे इतना निर्वल बना दिये कि खुदा तेरे भी गर मैं कुछ नहीं कर सकता मेर तेरे हाथ में है। नए कदमों को नए ने रूल्स और रेगुलेशन को बनाने के कारण आजम अपने आपको संसार से अलग करके और परमेश्चों के साथ क्लोज कनेक्शन में आते हैं और मजबूत करते हैं आजम उनको देखकर सही राप पर चलने की कोशिश करते हैं उन्होंने अपने जीवन क जिनको रौदा जाता था जिनको कोई पूछने वाला नहीं था जिनकी कोई मदद करने वाला नहीं था जो यूही कंकड़ पत्थर की तरह सडकों की किनारों पर बाड़ों पर पड़े रहते थे लेकिन जब उन्होंने अपने आपको खुदावंद के हाथों में सौपा क्य मेरे गलल decisions के कारण मेरे खुदा की आँखों में आसु आते है जब उन्होंने देखा कि मैं खुदा के वीगर कुछ नहीं हो तो उन्होंने अपने आपको सच्चे परमेश्वर अपने creator के हाथ में अपने रचैता के हाथ में अपने कुमहार के हाथ में जब उन्होंने अपने आपको खुदा के हाथ में सौपा, तो जब खुदा का हाथ उस मिट्टी पर लगा, तो वो मिट्टी कुंदन बन गई, वो इतिहास कार बन गई, जिनके बारे में आज हम पढ़ते हैं, सुनते हैं, समस्ते हैं, जानते हैं, और कभी-कभी हम उनकी तरह बनने की इच्छा रखते हैं तो उन्हें ऐसा क्या किया जब उनके जीवन में समस्या कशे का उनने इस प्रकार की समस्या और Situliers उन्हें अपने आप को खुदा को कैसी कीट बढ़ा है और उन्हें आपको जीड़ि जीड़िव करने का आपको कोई कितना भी दिख कारता है, ना कारता है, कितना भी मूर्क कहता है, निर्बल कहता है, या कोई आपको कुछ भी कहता है, कितना भी त्यागे गए हो, कितने जितना भी आपके अंदर कमी है, उन सभी, उन सभी के लिए आप अपनी नोटबुक में एक जीरो लगा लो, कि हाँ मैं एक मूर्ख हूँ मूर्ख के लिए एक जीरो लगा लो हाँ मैं एक निर्बल हूँ हाँ मेरे अंदर बुद्धी नहीं है मेरे अंदर बच्चा दिमाग है हाँ मैं एक दरिद्र हूँ मैं एक अनातू में एक विद्वा हूँ क्योंकि zero को ही hero बनाया जाता है जो अकाश के उपर ज्यादा चड़ने की कोशिश करता है को उसको तो नीचे गिरना ही है लेकिन जो नीचे है वो उसको उठने का समय है आज वो उठेगा अगर आप मैंसे जो zero करता है अपने आपको अपने आपको surrender करता है कुदा के आगे जि नहीं मैं सुसमाचार सुनाता नहीं मैं खुदा के कारणे को करता नहीं मैं खुदा के गोड़ों को प्रकट करता वरन मैं दुख देता हूं जुड बोलता हूं वेविचार करता हूं चुकली करता हूं और निंदा करता हूं गलत संगतियों मैं खड़ा होता हूं बार बार हम हर एक जीरो के आगे खड़ा हो जाएगा ना उन सब जीरो के आगे खड़ा हो जाएगा तो आपकी गिंती करोडो अर्बो खर्बो बहुत उंचा इतनी तो मुझे गिंती में नहीं आती आपकी गिंती इतनी हो जाएगा आप अपने कीमत को जान पाओगे कि आप कितने अनम उसने काया कि तू मेरी द्रिश्टी में मोलो और प्रतिस्टित है तू आशीश का मूल होगा अरे तेरे उपड़ से तुम्हें पूरे मिस्त्र को पूरे संसार को वार कर फैक दूँआ मैं तुस्से कितना प्यार करता हूं यह तू खुद नहीं जानता है तो जब परमेश्व कितने बड़े चमतकार कि उनको खुदा ने कैसे उचा उठाया इस बारे में आज हम जानेंगे थोड़ा से समय अबरहाम के बारे में बात करते हैं अबरहाम के पास संतान नहीं थी अबरहाम सौ वर्ष्व हो चुका था उसकी पत्नी का मासिक धर्म बंद हो चुका था अब कहो खुदा से कि मेरी मुश्किले बढ़ी है उन मुश्किलों से कह दो कि मेरा खुदा बढ़ा है तो उन्होंने अपनी मुश्किलों से बढ़ा अपने खुदा को समझा और अपने आपको सरेंडर किया अबराहम ने अपने आपको जीरो किया तो आज तक हम अबराहम की संतान कहलाते हैं क्योंकि खुदा ने कहा था कि तेरी संताने इतनी होंगी तू इन बालो के किनकों को गिन सकता है इनके समान अंगिनत होंगी इन तारों के समान अंगिनत होंगी तू नहीं जानता कि तेरी इतनी संताने होंगी और अबराहम उस बात को थामे रहा क्योंकि वो जानत आज उस इतिहास को हम पढ़ते हैं आज वह एक्जामपल जब हमारे जीवन में आता है तो लिखा है कि अबराहम ने यहवा की बात को माना अब परमेश और यहवा ने अबराहम के बारे में गवाही दी क्योंकि तूने मेरी बात मानी है इसलिए मैं तुझे उचा उठाऊंग होगा तु प्रतिग्या का वारिश होगा पर आज हम प्रतिग्या की सं कहलाते हैं आज वह एक इत्यास है और दूश्यरा ऑल के पुजारीदर्ए पर chang आहीं गिरी तब एल्या ने वहुipingदरों के समय पन आयापको श्रेंडर किया बन अपने आपको समर्पित किया और इतना जीरो कर दिया कहा कि है यह हुआ मैं कुछ भी नहीं तू कुछ कर दे सब कुछ हो जाएगा मैं अपने आपको सरेंडर करता मुझसे तो कुछ भी नहीं बन पड़ा मैं जैसा भी तू मुझे ग्रहन कर देख जो यह सारे लोग खड़ें क्यों क्योंकि एलिया परमेश्वर की नजर में एक सच्चाई खराई पवित्रताई में चलने वाला उस एलिया परमेश्वर की नजर में खराव्यक्ती था क्योंकि एलिया परमेश्वर पर घमंड करता था इसलिए परमेश्वर को एलिया पर भी घमंड था इसलिए तो उस समय उन बाल के पुजारियों ने उस अहब राजा ने गुटने टेक दिये और उन्होंने अपने मुझे खुद अंगीकार किया कि यहोवाही परमेश्वर है यहोवाही परमेश्वर है और तीसरा जब शद्रकमेश्वर भेदनको के सामने समस्या आई जब शद्रक मेशा का बेदनको को कहा था कि तुम इस मूर्थी के आगे दंडवत करो जब उस राजा के दंडवत करो अहीं आए तो उन्हें अपनें आपको खुदा क्याकि जीरो किया और उन्हें परिशिति सिचुईशन यह एक एसा चुनाव आया उस समय उन्होंते अपने आपको जीरो कर दिया समर्पित कर दिया तो लिखा है परमेश्वर उनको इस बात को देखकर हैरान हो गया की मेरे बच्चों ने ये तक कही दिया कि अगर मेरा परमेश्वर रह परमेश्वर ना भी बचाए तब भी हम तेरे आगे दंडवत नहीं करेंगे तो परमेश्वर ने अपने स्वर्ग दूद को बेच कर अपने दूद को बेच कर उस आग के भटे में से निकाल लिया जो जिसकी आग साथ गुना बढ़ा दी गई थी और वहाँ के राजा ने लोगों ने सच्चा परमेश्वर है आग के भटे में से निकाल सके ऐसी खतरनाक समस्या से अपने लोगों को बचा सके यही सच्चा इश्वर है इसी क्यों पासना करो जब उन्होंने अपने आपको परमेश्वर किया तो खुदा ने उनको उचा उठाया में एक ऐसी परिसिती आई कि कोई भी परमेशर से प्रात्ना नहीं करेगा और नहीं कोई परमेशो को धंडवत करेगा तो डैनियल ने किसी भी चीज को ना चुनकर अपने खुदा का चुनाफ किया और अपने खुदा के आगे सरेंडर किया समर्पित किया जीरो किया सरेंडर करेगा मुझे नहीं पता राजा क्या करेगा क्या नहीं करेगा लेकिन मैं तेरी उपासना करता हूं मैं तुझे धंडवत करूंगा प्रभू मैं किसी और को दंडवत नहीं करूंगा और नहीं मैं तुझे धंडवत करना छोड़ूंगा और दैनियल यही करता रहा जब दैनि इंसन को जो इतना भक्तिशाली था, इतना दीन और नमरत अटना वला इनसान था उसको मैं ने प्जिएर की मानने क्यू के अनल वा दिया खुदा ने उस राजा के मन में उस राजा के मन में इतनी तकड़ी बेचाने डाला दी कि राजा भोर होते के साथ ही उस Daniel को shiero के मान में देखने के लिए आया और जब देखने के लिए आया तो खुदवन के दुआरा उस चमतकार को उस ने डैनिëli के मुझे सुना क्या वो चमतकार यह था कि जब Daniel का प्रात्ना का समय घो जब Daniel ने प्रात्ना की तो परमेशन ने उन चेरों के मुखों बंद करा तो जब उस राजा ने सुना तो उस राजा ने गवाई दी कि हाँ तेरे सच्चे परमेश्वर ने तुझे बचा लिया कि तेरा ही सच्चा परमेश्वर है और जम मुसा के सामने ऐसी परिस्टिया आई मुसा शकल का भद्दा था बिल्कूल जीरो था बेड बेड बखरिया चाराता था कपड़े बिल्कुल खराब हो चुके थे और त्यागा हुआ था और अब राजमेल से भागा हुआ थे लोग मार रहता मिसर के लोग और फिरोहन का राजा ुसको मारने के लिए डूण रहा था उछ यह दून रहा था। उच जगह का राजा उसको मारने के लिए ढूंड रहते हैं मुसा एक भगोड़ा व्यक्ति था। लेकिन मुसा ने अपने आग को जीरो कर दिया नंबर कर दिया दिया दिन कर दिया। मैं तो कुछ भी नहीं, मेरे नहीं है, मैं talking क्थै को ‑‑ तो गádcket भी बीनाए है, मेरी हालत तो देख ले कुदा, मैं तो हगलाता हूं बोलने में मुसा के दुआरा दस विपत्तिया वेजी गई, 25,000,000 को उस मिस्र में से निकाल, निकालकर वहां से अपने बड़े बड़े चमतकारों को प्रकट करके परमेशर ने उस मुसा के दुआरा एक ऐसा इतिहास रचा जिसको आज हम भी पढ़ते हैं वो इतिहास ऐसा इतिहास है जो आज तक बदला नहीं गया वो इतिहास ऐसा इतिहास है परमेशर की नजर में जो इनसान कुछ भी नहीं है परमेशर उसी को बनाता है लेकिन जो इंसन अपने आपको बहुत बड़ा दिखाता है परमेशर उसको नीचा करता है क्योंकि लिखा है कि वो गमंडिय को सामना करता है और जो दीन और नम्र है वो उन पर अनुग्रे करता है परमेशर न अपना अनुग्रे मुसा पर भी किया और वो एक इतियास रच का चला गया और यहेचकल यहेचकल के समय में परमेशन ने कहा था कि यहेचकल यह सारी हड़ियां जी सकती है परमेशन यहेचकल को हड़ियों सूकी हड़ियों की तरह यहों में लेकर गया वहाँ पर यहेचकल से कहा परमेशन है कि यहेचकल बता कि क्या यह एडियां जी सकती है तो यहेचकल ने एक ही उत्तर दिया यहोवा मैं नहीं जानता मेरे में तो इतनी सामर्थ नहीं है लेकिन मैं यह जानता हूँ कि तू चाहे तो हो सकता है यहोवा तू ही जाने आप चाहे तो पढ़ सकते हो लिखा है माँ पर कि यहवा तू ही जाने तू चाहे तो हो सकता है क्यों? क्योंकि उसने गलत अंगीकार नहीं किया उसको पता था कि मैं नहीं कर सकता मैं तो निर्बल हूँ, मैं तो कमजोर हूँ, मैं तो नादान हूँ मैं तो मूर्ख हूँ मैं तो कुछ नहीं कर सकता है मेरे में तो अतनी सामर्थ नहीं कि मैं किसी को जिला दो लेकिन उसने कहा कि यहोवा तू ही जाने उसने अपने निर्बलता का अपने मुझे अंगी कार किया मैं तो नहीं कर सकता लेकिन यहोवा तू ही जाने तो परमेशन ने कहा कि बोल इन हड्डियों से कि सेना को यह हुआ यह कहता है कि यह सूकी हड्डिया यह सूकी हड्डियों की तरह यह बड़ी सेना बन जाए बोल इन हड्डियों से कि सेना को यह हुआ यह कहता है कि इनके उपर मास्टर जाए बोल इन हड्यों से कि सेनाओं का यह हुआ यह कहता है कि इनके उपन्दर से आ जाएं बोल इन हड्यों से कि चारों दिशाओं से सास इनके अंदर आके समाज है बोल इन हड्यों से कि एक बड़ी सेना बन जाए तो ऐसा ही हो गया वो एक इतियास रचा गया कि परमेशोर ने उसकी निर्बलता कोई उसकी सामर्द बना दिया परमेशोर ने अब बरहाम के दोवारा इतियास रचा जब इबरहाम ने अपने हाप को सरेंडर के सूनने किया परमेशोर ने एलिया के दोवारा इतियास रचा जब एलिया ने अपने आपको बाल के पुजारी के आगे बिल्कुल दीनों नमर कर दिया बाल के पुजारी के आगे बिल्कुल ऐसा बना जिए कि मैं कुछ नहीं कर सकता और खुदा के आगे बिल्कुल इतना दीनों नमर हो गया कि परभू मैं तो कुछ भी नहीं कर सकता तु के विद्वारब एक इतियास रचा और जब दैनियल ने अपने आपको निर्बल और कमजोर जानकर खुदा के आत्मे सौपा की प्रभू मुझसे कुछ भी नहीं बन पड़ा तो ही मुझे बचा सकता है शेर की मान से तो उस समय भी एक इतियास रचा गया और जब मूसा के समय मुझा कि मुझा निर्बल है और बिल्कुल कुछ भी नहीं है उसने अपने मुझे इस बात का अपनी निर्बल तक आंगी कार किया तो मुझा को परमेशन ने एक ऐसा इतियास कार बना दिये कि वो चमतकार आस तक भी नहीं किये गए लोग आस तक उन चमतकारों को ढूंड कि कौन है इसे जो घृँशा को developed कर जब भात करें कहा ना ममुंकिन को चानता था कि मेरी मृत्यू होगी येस्एू को पता था कि मेरी मिर्ध्यू यरूशलेम में होगी और मैं किसी के दुआरा पकड़ाया जाओंगा। जब येशू बिलकुल निर्बल वो गया तो येश्यू के पास वहां पर एक उसको स्वर्गदूत सामर्थ देने आया। और से भर गी आप येशु का रूप बदल जाता है येशु सामर्थ पा लेता है येशु आनंदित होता है क्यों क्योंकि लिखा है कि परमेश्वर ने अपने पुत्र की महिमा की आज वो आपकी महिमा करना चाता है अगर आप उसके आगे अपने आपको जीरो करें और को चुनते हैं या अपनी बुराईयों को खुदा की आगे लेकर आके खुदा की इच्छा को चुनते हैं खुदा की इच्छा यही है कि वह आपको बहुत बड़ा प्रतीफल दे तो प्रभू आपको आशिस दे आप सभी को जैमसी की